So it's that time of the year again and JEE Main is back, है ना। तो इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि आपको क्या लास्ट के दो तीन दिन में क्या आपकी अप्रोच रहनी चाहिए, ठीक है, कि आप क्या पढ़ो क्या ना पढ़ो, और कुछ गलतियां भी जो बच्चे लास्ट के टाइम में करते हैं not related to academics as well. और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अपने मेंटालिटी को कैसे इंप्रूव करना है फॉर the examination, motivated रह कैसे रहना है, ये सारी बातें हम इस वीडियो में करेंगे। लेकिन उससे पहले यार कमेंट करके बताओ कितना परसेंटाइल और कितने मार्क्स लेके आओगे, ठीक है। अब हो सकता है तैयारी नहीं भी हुआ तो लिख दो 99 परसेंटाइल लाएंगे, 100 परसेंटाइल लाएंगे, 99.9 लाएंगे, क्योंकि यार हम लिखते हैं टारगेट बड़ा करोगे तब जाके कुछ करने की कोशिश करोगे, राइट। तो कमेंट करके बताओ, है ना। अब यार हम पहले पढ़ाई की फटाफट से बात कर लेते हैं यार कि क्या अपन पढ़ सकते हैं अभी। तो देखो सबसे पहले तो यार आप मॉक टेस्ट जो कर रहे हो तो करते ही रहो, आपकी जो शिफ्ट का टाइम है उसी टाइम पे करना है, ठीक है। ये इसलिए ताकि आपकी बायोलॉजिकल क्लॉक उसके अकॉर्डिंग वायर हो जाए, है ना। और आप जो मिस्टेक्स कर रहे हो उनको भी एनालाइज करना, क्योंकि सिली मिस्टेक्स कई बार हम एक ही कॉमन पैटर्न में कर रहे होते हैं और अगर हम उनको एनालाइज अच्छे से करते हैं ना तो एक दो क्वेश्चन अपने शायद सिली मिस्टेक्स वाले बच जाएं। कई बार क्या होता है यार कि हमने कोई कॉन्सेप्ट ही गलत समझ लिया होता है गलती से और हर बार उसको गलत लगाए जा रहे होते हैं। वो चीज़ आप प्लीज़ करेक्ट कर लीजिएगा, है ना, अभी टाइम है। नेक्स्ट मैंने आपको ये बोला कि यार आप एनसीईआरटी के अंदर जो छोटे मोटे चैप्टर्स मैंने आपको बताया था, ये भी मैंने कितने, ये मैं एक दो महीने से बोल रहा हूँ लेकिन किया बहुत कम बच्चों ने होगा। Polymers, semiconductors, mathematical reasoning, statistics, ये यार ज़्यादा बड़े चैप्टर्स नहीं, अगर आप आज भी चालू करते तो भी आप JEE Main से पहले कर लोगे, इवन फर्स्ट शिफ्ट वाले भी कर लेंगे, राइट। तो करो यार इनको, इनसे हर साल तीन चार पाँच क्वेश्चन आते हैं, हर साल फिर बच्चे बोलते हैं कि ये आउट ऑफ सिलेबस आ गया। भाई क्यों आउट ऑफ सिलेबस है यार, है एग्जाम के अंदर एनसीईआरटी में दिया हुआ है, पूछेंगे वो, है ना। तो याद करके जाओ इन चीज़ों को भी, है ना, टाइम निकालो थोड़ा। और लास्ट में आपको फॉर्मूले सारे याद होना चाहिए फिजिक्स और मैथमेटिक्स के अंदर, राइट। फॉर्मूले अगर आपको याद है तो क्या होगा कि कोई सिंपल क्वेश्चन अगर फॉर्मूला बेस्ड आते हैं या JEE Main में आ जाते हैं तो वो आपसे हो पाएंगे। और कोई क्वेश्चन इसलिए हमसे नहीं गलत होना चाहिए कि यार हमें फॉर्मूला याद नहीं था, बहुत दुख होता है, राइट। तो फॉर्मूले आप याद करेंगे मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स स्पेशली में। अगर तुम्हारे पास नहीं है फॉर्मूले तो AcadBoost ऐप पे फ्री में अवेलेबल है, ठीक है, फ्री में अवेलेबल है, जाके देख सकते हो। और उसके अंदर कोई पैसा नहीं देना है तुमसे, बस एक रिक्वेस्ट है यार कि अगर तुम्हें मेरा काम अच्छा लगता हो तो उसके एक अच्छी रेटिंग दे देना। मैंने आपको थोड़े दिन पहले बोला था कि यार कुछ लोग हमारी ऐप के बारे में नेगेटिव पब्लिसिटी ज़बरदस्ती की फैलाते हैं, जो बातें गलत हैं, जो सही नहीं है वो भी बोलते हैं, और जो बच्चे हमारे साथ नहीं पढ़ते हैं वो भी ऐप को जाके पता नहीं कुछ भी रिव्यू दे रहे हैं जो हमारे साथ पढ़ते ही नहीं है, ठीक है। तो आप अगर इनको काउंटर करने में हमें हेल्प करेंगे, अगर आपको काम अच्छा लगता है और शॉर्ट नोट्स अच्छे लगे तो ही। अब ज़बरदस्ती कैंपेन लॉन्च मत कर देना कि अरे कल्पित भैया की मदद करनी है और दो दिन बाद JEE Main है, नहीं, वैसा नहीं कह रहा हूँ मैं। बस अगर आप सच में वहाँ ऑलरेडी जा रहे हो तो हमें एक अच्छी रेटिंग देके सपोर्ट कर सकते हो, अगर काम अच्छा लगता हो तो, कोई फोर्स नहीं है, ठीक है। तो लिंक is in description, वो आप देख सकते हो। तो यार पढ़ाई की बात तो हो गई कि पढ़ाई में हमें ये ये करना था। अब हम बात करते हैं यार मेंटल स्टेट कैसा रहना चाहिए। तो मेंटल स्टेट अपना पॉजिटिव रखने के लिए सबसे पहले तो यार एक तो नींद अब पूरी लेंगे हम। कई बच्चे क्या करते हैं यार कि एग्जाम से पहले चार चार पाँच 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 छः छः घंटे सो रहे होते हैं। अब वो चीज़ छोड़नी है। अब आपका जब तक JEE Main नहीं होता सब बच्चे आठ घंटे सोएंगे, ठीक है, टेन टू सिक्स या इलेवन टू सेवन जैसा आपको सूट होता है। प्लीज़ ये चीज़ करना, ये चीज़ बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है।
इसके अलावा एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि अब कुछ बच्चे पता है क्या करते हैं, यार मैं दो साल तक मेहनत कर रहा था, पापा कल JEE है, अब यार एम एस धोनी बन जाता हूँ, क्रिकेट खेलने चलते हैं, और यार फिर हाथ पैर तुड़वा लेते हैं। और ऐसे बच्चे हर साल होते हैं, दो चार निकलते हैं पूरे इंडिया में से। तो यार ऐसा क्यों कर रहे हो यार, थोड़े दिन और रुक जाओ, एग्जाम के बाद ही करना। अभी अभी तुम छः महीने रुक जाओगे तो तुम्हारा करियर चौपट हो जाएगा क्या क्रिकेट का, राइट। तो ये सब ना करें। इंजरी हल्की सी भी हो गई तो यार पूरा डिस्ट्रॉय हो जाएगा। मेरा भी कोई इंपॉर्टेंट काम होता है ना तो मैं उससे पहले स्पोर्ट्स वगैरह में बंद कर देता हूँ, मैं कुछ भी एक्सरसाइज भी नहीं करता हूँ, मैं लिफ्टिंग कुछ भी नहीं, ठीक है। अब एक और बात ये कि यार आप कुछ स्पाइसी और कुछ ज़्यादा फास्ट फूड या कुछ ऐसा हैवी खाना भी अभी थोड़े दिन अवॉइड करेंगे। कई बार क्या है कि हमारा पेट वेट ख़राब हो गया है ना, कि JEE से दिन से पहले ही बढ़िया एकदम खा के आ रहे हो शानदार, और पता चला कि यार उस दिन कुछ हो गया गलत है। छोटी छोटी चीज़ें, लेकिन यार इनसे काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है, है ना। और काफ़ी मतलब होता किसी किसी के साथ, लेकिन क्या पता आपके साथ ही हो जाए। I pray किसी के साथ ना हो, तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। अब कुछ बच्चे कागज़ ले जाना भूल जाते हैं, एडमिट कार्ड ले जाना भूल जाते हैं। हर साल होता है। सेंटर पे मैं गया था, मैं एक दो जिन भी एग्जाम के सेंटर पे मैं गया वहाँ पे एक दो बच्चे से मिल ही जाते हैं जो अपना एडमिट कार्ड ही लेके नहीं आते या कोई और चीज़ लेके भूल जाते हैं यार। तो ध्यान रखना है, बेसिक चीज़ें हैं ना। आप अगर JEE के अंदर जाने का सोचो कि IIT जाना है तो यार ये चीज़ें तो आपकी सेंस होनी चाहिए ना, तो ये चीज़ें आप करें, ठीक है। अब यहाँ पे एक और बात मैं आपको बता देता हूँ यार कि आपको एग्जाम में एकदम स्ट्रेस फ्री मोड में जाना रहेगा, ठीक है। स्ट्रेस लेके नहीं जाना है। स्ट्रेस बस्ट करने के तरीके हैं कि यार आप एक तो एग्जाम से पहले कॉमेडी देख सकते हो, कॉमेडी बहुत अच्छा एक सोर्स है स्ट्रेस फ्री होने का। मैंने पर्सनली एक इम्प्रैक्टिकल जोकर्स नाम करके शो आता था, मुझे बहुत अच्छा लगता था, वो मैं देखता था एग्जाम से एक दिन पहले, मैं हर बार वही देख के जाता था और एकदम मूड फ्रेश हो जाता था मुझे उसका देख के, है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपको है ना अपने सारे अचीवमेंट्स को याद करना है, नेगेटिविटी में नहीं जाना है यार कि मैंने तो ये एग्जाम मेरा फ्लॉप हो गया, मेरा वो एग्जाम फ्लॉप हो गया, नहीं। आप जिस चीज़ में अच्छे हो उसको याद करो। कोई बच्चा स्पोर्ट्स में अच्छा हो सकता है, कोई बच्चा सिंगिंग में अच्छा हो सकता है, कोई बच्चा एकेडमिक्स में अच्छा हो सकता है। आप सभी बच्चे किसी ना किसी क्लास में तो अच्छा किया होगा ना। हर बच्चे की लाइफ में क्लास होती है जब वो टॉप मार देता है, हर बच्चे की क्लास लाइफ में एक होता ही होता है, स्पेशली अगर वो JEE एस्पिरेंट है तो कभी तो अच्छा किया होगा ना। तो उसको याद करो उस पीरियड को कि तुमने ऐसा क्या किया था, तुम कितने मेहनती थे, तुमने कितना अच्छे से एग्जाम में परफॉर्म किया था। If you think along these lines तो नेगेटिविटी नहीं आती और हम एक नेचुरली मोटिवेटेड रहते हैं अपने एग्जाम को लेके, ठीक है। तो ये चीज़ आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। मुझे याद है मेरा जब JEE Main हो रहा था ना, तो मेरे से क्या एक्सपेक्टेशन थी कि यार हमारा 360 का पेपर होता था, मुझसे एक्सपेक्टेशन थी कि भाई बंदा ये तो फोड़ ही देगा। और हुआ क्या था कि एग्जाम में मैं आधे टाइम तक बहुत ही कम क्वेश्चन किए थे मैंने, लगभग आप मान सकते हो कि थर्टी या फोर्टी परसेंट ही पेपर किया था, जबकि टफ क्वेश्चन सारे बचे थे। मैथमेटिक्स पूरा छूटा हुआ था, केमिस्ट्री आधा और फिजिक्स भी टू थर्ड छूटा हुआ था, राइट। मैं काफ़ी टेंस्ड हो गया और उस समय आधा पीरियड गया था अपना। तो मैंने क्या किया, मैंने अपनी आइज़ क्लोज की, मैंने अपने सारे अचीवमेंट्स को याद किया, तीस चालीस सेकंड बैठ गया। अब ऐसा नहीं कि सो जाना है एग्जाम में, है ना। मैंने सोचा यार कि इतने सारे मैंने ट्रॉफीज जीती हुई है, ये किया हुआ है, वो किया हुआ है, तो यार तुम ऐसे नहीं कर सकते हो। फिर मैंने सोचा यार ठीक है यार, जैसा एग्जाम होगा देखा जाएगा। मैं स्ट्रेस फ्री होकर एकदम मस्त मजे में एग्जाम देने लग गया, बहुत ही फास्ट स्पीड में काम किया और फिर अच्छे नंबर मेरे आ गए। तो आपके साथ भी ऐसा होगा, बस दिमाग पर ज़बरदस्ती का लोड नहीं लेना है और ऐसे सोच के जाओ यार मैं एक मॉक टेस्ट देने जा रहा हूँ, ठीक है, मॉक टेस्ट देने जा रहा हूँ, और एग्जाम को ऐसे लाइट नहीं लेना है कि भाई एग्जाम में से आराम आराम से कर रहे हो, लेकिन दिमाग पे ज़बरदस्ती का लोड भी नहीं डालना है, ठीक है। तो आप अगर ये तीन चार चीज़ों को फॉलो करोगे ना कि आपका पोटेंशियल के अकॉर्डिंग आप परफॉर्म करने के लिए मोटिवेटेड रहते हो, तो भी आप काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ जाओगे। Because JEE में क्या होता है यार कि ज़्यादातर बच्चों के नंबर कम आते हैं जितने आने चाहिए उससे, because वो फाइनल एग्जाम है, बच्चे थोड़े से डरे हुए भी होते हैं, थोड़ा बहुत उनका वो प्रेशर भी रहता है, कुछ लोगों के पेरेंट्स भी काफ़ी प्रेशराइज करते हैं, बहुत चीज़ें होती हैं, तो बच्चे यूजुअली कम मार्क्स लाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप अपना मेंटल स्टेट सही रख लेते हो ना, तो आप उतने ही लाओगे जितना आपका पोटेंशियल है, और आप ऑटोमेटिकली बाकी बच्चों से पाँच दस परसेंट बेटर परफॉर्म करोगे, राइट। तो यही कुछ बातें मुझे बोलनी थी यार। और यार पेपर अब अपन को एकदम चीर फाड़ देना है, और अगर नहीं होता है ना कोई बात नहीं, हम आगे और बातें करेंगे कि मार्च अटेम्प्ट, अप्रैल अटेम्प्ट, मई अटेम्प्ट और फिर एडवांस को कैसे क्लियर करना है, सारे कराऊंगा मैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना, वीडियो को लाइक कर देना, सारी बातें होंगी, ठीक है। मैं चाहता हूँ यार अपने चैनल से इतनी अच्छी अच्छी रैंक आए कि भाई मज़ा आ जाए एकदम, है ना, अपना चैनल ही IIT बन जाए। मैं जब भी IIT में जब मैं जाता हूँ, मैं देखता हूँ हर बैच में कुछ ना कुछ बच्चे होते हैं यार IIT Bombay में मेरे चैनल से आते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो मैं चाहता हूँ यार आपके बैच में भी इस बार कई सारे बच्चे IIT Bombay में एडमिशन ले, हम मिलेंगे, बातें करेंगे बहुत सारी, ठीक है। एंड ऑल द बेस्ट यार। अब एग्जाम तक मैं शायद और कोई वीडियो बनाऊंगा नहीं, एग्जाम जब तक होता नहीं है JEE Main के बारे में। एंड uh, अच्छे से करो यार, है ना, अच्छा जिसका पेपर जाए मुझे Instagram वगैरह पे मैसेज करके बताना कैसा हुआ। And do check out the short notes, link is in description, है ना। और अगर फ्री हो, अगर तुम जा रहे हो, तुम्हारे पास टाइम है दो चार सेकंड का एक्स्ट्रा, तो प्लीज़ एक अच्छी रेटिंग दे देना, बहुत सपोर्ट मिलेगा। थैंक यू यार, all the best and I wish you all the very very best.